दस दिन की महुलत के बाद भी A.S.I. ने मांगी तीन और दिन की महुलत ग्यानवापी मस्जद और शिंगार गौरी मामले में लगभग तीन महिने तक चले A.S.I. सर्वे की रिपोर्ट आज वरानसी के जिला जज अजय कृष्ण विशेश की अदालत में पेश होनी थी के सर्वे रिपोर्ट कोर्ट में पेश करने के लिए डेडलाइन कई बार बढ़ाई जा चुकी है इससे पहले कोर्ट द्वारा रिपोर्ट दाखिल करने की जो समय मियाद थी वो अब पूरी हो चुकी है पिछले 18 नवंबर को कोर्ट ने ASI के तरफ से मांगे गए 15 दिन के वक्त की याचिका के बाद 10 दिन की महुलत हिदायत के साथ दी थी गौर तलब है कि ग्यान वापे में सर्वेक्षन का काम करीब एक महीने पहले ही समाप्त हो गया था इसके बाद ASI ने अपनी रिपोर्ट दाखिल करने के लिए अतिरिक्त समय मांगा था अंतिम डेडलाइन 18 नवंबर को बढ़ाई गई थी तब ASI ने 15 दिन और मांगे थे हाला कि कोट ने इसके लिए 10 दिन की इजासत दी थी जिसकी समय सीमा 28 नवंबर को खत्म हो चुकी है मगर आज फिर से ASI ने 3 हफते का समय मांग लिया है